लदाक में सेना के जिस घातक मिलिटरी बाहन वैप ने चीन को कंट्रोल में रखा है वही बाहन अब कश्मीर में पाकिस्तान साय आतंकियों का खत्मा करने वाला है कश्मीर में पहली बार CRPF को ये घातक मिलिटरी वहिकल दिये गए है वाप के आने से जम्मू कश्मीर में आतंकी ओपरेशन्स में किस तरह से मदद मिल रही है इस रिपोर्ट में समझे ज़रा चाहे गलदल हो चाहे जंगल हो चाहे पानी हो हर जगा ये भी कुछ जो है ओपरेट कर सकती है ये नकेवल ब्लड प्रूफ बलके माइन प्रूफ ब्लास प्रूफ और रॉकेट प्रूफ गाड़ी है ये विकल है उन्टिया सवदेशी निर्मिता है जो की ससस्तर बलके जो सैनिक है उनको केरी करने के लिए इसको बनाया गया है कश्मीर में जमीन हो जंगल हो या दलदल हर मुश्किल अलाके में सी आर पी एफ का आतन के खिलाफ ऑपरेशन और ज्यादा घातक हो जाएगा कश्मीर में नापाक आतनकियों के खात्मे के लिए सी आर पी एफ को वीर्ड आम्ट एमफीवियस प्लैटफॉर्म यारी डब्लू एच एपी वहन मिल गया है जिसे जमीन और पानी पर आपरेशन के लिए खासतों पर डिजाइन किया गया है यह वो गाड़ी है जो गाटी में पाकिस्तान से आये आतनकियों को रौंदरे के लिए काफी होगी यह गाड़ी जो मेरे पीछे आप देख सकते हैं यह वो सुफिस्टिकेटिड नवीन तम गाड़ी है जो स्यार पिएफ को दी गई है इस गाड़ी के मिलने के बाद CRPF 100% जो है एक उपरेशन में कंट्रोल में आ जाएगी जब वो इंटे मिलिटन्ट उपरेशन करेगी क्योंकि ये गाड़ी जो है केवल जमीन पर नहीं बलके ये पानी में भी उपरेट की करती है और पानी में भी उपरेशन कर सकती है ये एक आठ पहिया घातक मिलिटरि वाहन है जो हर मुश्किल इलाके में उपरेशन करने में सक्षम है समतल जमीन या पहाड नदी या दलदल इलाका कैसा भी हो इस गाड़ी की मदब से CRPF चुटकियों में आतंकियों को उनके सही अंजाम तक पहुँचा सकती है अगर घाटी में कोई आतंकी ऑपरेशन करना हो तो एक साथ CRPF के 12 जवान इस गाड़ी में बैठ कर जा सकते हैं ये गाड़ी CRPF जवानों की सुरक्षा की भी गैरंटी देता है इस पर बुलेट, बम, माइन्स, ब्लास्ट या रॉकेट किसी भी तरह के हमले का कोई असर नहीं होगा नकेवल ब्लड प्रूफ बलके माइन प्रूफ, ब्लास्ट प्रूफ और रॉकेट प्रूफ गाड़ी है यानि जब इस गाड़ी के भीतर एक जवान ऑपरेशन करने जाएगा तो वो हर लिहाज से सुरक्षित होगा, सक्षम होगा ऑपरेट करने के लिए आतंकी ऑपरेशन के समय ये गाड़ी 100-500 किलोमेटर प्रती घंटे की रफटार से भाग सकती है इसके अलावा नदी के पानी में भी इसे चलने की महारत हासिल है गाड़ी में मौजूद ज़्यादतर हजियार रिमोट कंट्रोल से ही ऑपरेट होते हैं यनि इसमें बैठे जवानों को आसाली से अपना मिशन पूरा करने में मदद मिलने वाली है अंदर का सेक्शन में आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे कैसे इसको जो है एर कंटिशन बनाया गया है रिमोट डिवाइस इस पे लगाये गये हैं और रिमोट ली आप हर चीज़ को अपरेट कर सकते हैं इस पे जो घन लगा हुआ है उसको जो 6.72 का घन लगा हुआ है उसको अपरेट करना हो या फिर बागी चीज़ों को अपरेट करना हो आधुनिक सुविधाओं से लैस इस घातक वाहन में आपको आत्म निर्बर भारत की जलक भी दिखेगी पूरी थरा स्वदेशी डबल्यू एच एपी वाहन को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानि डिया डियो ने बनाया है ये विकल है पूर्णतिया सवदेशी निर्मित है जो की ससस्तरबल के जो सैनिक है उनको केरी करने के लिए इसको बनाया गया है ये एक मतर ऐसा विकल है जो की ओल्टरेन है यानि ये सड़क पे भी चलता है पानी में भी चलता है और दल दल में भी इसको निकल सकता है CRPF को शुरुआत में छे डबलू एच एपी दिये जाएंगे छे में से दो वाहन फिलहाल कश्मीर पहुँच चुके हैं इन्हें दक्षच कश्मीर के यलाकों में सेराथ किया गया है कश्मीर में आतंक आखरी सास ले रहा है और सुरक्शा बलो को मिल रहे हैं से आधुनिक वाहन आतंक के ताबूत में आखरी कील साबित होंगे भारत सरकार ने 2022 में लदाक में तेरा सैनिकों के लिए भारतिय सेना को ये वाहन उपलब्द कराया था CRPF पहली सेंट्रल आम फोस है जिसे ये घा तक वाहन उपलब्द कराये गए हैं CRPF पहली ऐसी अर्दसेनिक बलबनी है सेना के बाद जिसे इस तरह की नमीनतम जो है खाईली वेपन्ड आम्ड वेकल दी गई है और इस वेकल के मिलने के बाद ये सुनिश्चित होता है कि जो इंटी मिलिटेंट आपरेशन्स है वो CRPF 100% सक्सेस्फली आपरेट कर सकेगी काम पसे फाह मनजूर के साथ खालिद हुसेन जी मीडिया पुलवामा